महु विधान सभा की विधायक और प्रदेश की संस्कृती मंतरी उशा ठाकुर ने गोलीकान की घटना को दुखत बताया है आला की उन्होंने अपने बयानों में साफ़तार पर कहा कि म्रतिका और युवक यदुननदन पाटिदार के बीच प्रेम संबंध थे जो की उनके फोटो सामने आने के बाद उजागर हो गए इसके साथ ही उन्होंने मामली के राजुनीती करन करने के साथ ही लौ एंड ओर्डर के पालन के चलते पुलिस को बल प्रयोग का कदम उठाना पड़ा कहा और यह दुर्गटना थी कि वाटर हीटर से करंग लगा और उस कभी का दावल का दुखत निधन हो गया अब यह स्वाभाविक दुर्गटना थी जिसके लिए जो कुछ पुशासन कर सकता था शासन कर सकता था उसमें लिया और पूस्ट मार्टम रिपूर्ट आने के बाद और भी सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा तो यह हर ऐसी घटनाओं को राजनेतिक मुद्दा बना लेना मुझे लगता है यह इंसानियत और मानवता दोनों के खलाव है अब यह तो गलती से एकठा हुआ भीड में अब यह तो दुरदेव या उसकी मौत आई थी क्या कहें आप इसको बताए कि अब वो जो भीड थी वो एक बहुत ही अवेधानिक मांग कर रही थी वो कह रही थी पाटिदार को गरफदार क्या हमारे हवाले करो हम उसको यही मारेंगे मौत का बदला मौत से लेंगे अब पुलिस की मजबूरी थी कि वो पराधी को उसके हवाले नहीं कर सकती थी अब इस बीच में अतना संघर्ष होआ कि उसको बचाने के लिए और पुलिस पे भी आप स सबको दुखे कि वो मेरी जो पंच हैं गवली पलासी की सावित्री भाई वो उसकी बड़ी मा थी उन्हीं किया मों रहता था और मजदूरी करता था तो जो कुछ सरकार कर सकती थी वो सरकार ने किया